हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Suhana Ki Rasoi में। आज हम बनाएंगे गिट्स पैकेट से रोज़ फ्लेवर में Falooda की रेसिपी। बहुत ही कम टाइम पर सुपर टेस्टी ये Falooda बनकर तैयार होता है। तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखें और इस गर्मियों में इस फालूदे को बनाकर एंजॉय करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जिससे मेरे सारे नए वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करेंगे टेस्टी टेस्टी फालूदे की रेसिपी को। सबसे पहले लेंगे गिट्स का रोज़ फ्लेवर में Falooda मिक्स का ये पैकेट। ये 200 ग्राम का पैकेट है और इसका जो MRP price है वो 85 रुपीज़ है। आप इस पैकेट से टेस्टी Falooda बनाकर तैयार कर सकते हैं। पैकेट को कट करेंगे, इसके अंदर जो दूसरा पैकेट है इसे भी कट कर लेंगे। ये देखिए, इस पैकेट में Falooda बनाने का सारा सामान ऐड है, तो आपको कुछ भी अलग से ऐड करने की ज़रूरत नहीं। बस 1 लीटर दूध लेंगे और उसमें 200 ml पानी ऐड कर देंगे और दूध में अच्छा सा उबाल आने तक मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। जब दूध में इस तरह से अच्छा सा उबाल आ जाए तब इसमें ऐड करेंगे Falooda बनाने का मिक्सर। यहाँ पर आपको थोड़ा थोड़ा ऐड करना है, एक साथ नहीं ऐड करना है। फालूदे का मिक्सर ऐड करते जाएंगे और इस तरह से इसे लगातार चलाते जाएंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, जिससे मेरे सारे नए वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। दूध में फालूदे के मिक्सर को अच्छे से मिक्स कर दे। यहाँ पर आपको इसे लगातार चलाते हुए तब तक पका लेंगे जब तक ये थोड़ा सा क्रीमी और गाढ़ा ना दिखने लगे। फालूदे के मिक्सर को दूध में मीडियम फ्लेम पर 15 मिनट तक पकाएंगे। फालूदे को पकते हुए 10 मिनट हो चुके। ये देखिए, सिवैयाँ भी काफ़ी अच्छे से फूल चुकी है। इसे थोड़ा और भी ज़्यादा क्रीमी और गाढ़ा बनाने के लिए मीडियम फ्लेम पर 5 मिनट और पका लेंगे। ये देखिए, फालूदे को 5 मिनट और पका लिया। टोटल यहाँ पर मैंने फालूदे को 15 मिनट मीडियम फ्लेम पर पकाया है। अब इससे ज़्यादा इसे यहाँ नहीं पकाएंगे। काफ़ी अच्छे से गाढ़ा और क्रीमी हो गया है। गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे। फालूदे को रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के बाद 6 से 7 घंटे फ्रिज में इस तरह से अच्छे से ठंडा कर ले। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए, इसमें जमी हुई मलाई को इस तरह से फालूदे में मिक्स कर देंगे। ये देखिए, एकदम ठंडा और टेस्टी मलाईदार यहाँ पर Falooda बनकर तैयार है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। एकदम बाजार जैसा रोज फ्लेवर में टेस्टी टेस्टी Falooda बनकर तैयार है, वो भी बहुत ही कम टाइम पर बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और ये गाढ़ा बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, अब इसे हम ठंडा ठंडा एक ग्लास में सर्व कर लेंगे। ग्लास में थोड़े से कटे हुए काजू ऐड करेंगे और इसके ऊपर से ठंडा और टेस्टी रोज़ फ्लेवर में Falooda ऐड कर देंगे। ये देखिए, एकदम गाढ़ा और क्रीमी बनकर तैयार है। इसके ऊपर आप अपनी पसंद की कोई भी आइसक्रीम ऐड कर दें। ये लीजिए, गिट्स पैकेट से रोज़ फ्लेवर में टेस्टी टेस्टी Falooda बनकर तैयार है, वो भी बहुत ही कम टाइम पर। तो आप भी इस Falooda की रेसिपी को बनाएं और बनाकर इंजॉय करें। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।